हईआ हैं हम दोस्तों कैसे आप सब आश्रकरते क्या में हैं और यहां पर प्रतिसत निकाला हम लोग सिखेए एक दम बेसिक से शिखेंगे परतिस निगालना ठीक है यहां पर दीया ?. कि न हम लोग जानते हैं और का मतलब लिखेंगे गुणरा और यहां पर 15 का मतलब होता है बटा में-auntred ठीक है भता ही हो गया है कि इतना ही करना हैstyle लिखले का मतलब गुणरा और इंग्लिछ में ऑफ रिखता है ठीक है और लिखते हैं English में एक गिरो से एक गिरो कड़ गया ये आगे solve कर लेते हैं 26 गोड़े 15 बटा में 10 ये 13 दूना 26 तो ये 5 दूना 10 और ये 15 यहां पे 13 तिया 49 इसदा राइट इन सथ ठेक है अगला देखते हैं 420 का बारा परती सथ इसको यहां पे 420 और का मतलब गोड़ा और एक जिरो से एक जिरो कड़ गया यहां पर 42 में 12 का गुणा करेंगे यहां पर 12 दूना 12 दूना हो गया आपका 24 और दूहांसिल और बढ़ चुका 48 दूप 504 बटा में 10 तो हम लोग इसको एक जिरो को अटाएंग और यहां पर क्या कर देंगे 10 मौलों लगा देंगे यानिक आपका यह हो गया 50.4 इसका राइट एंसर होगे ठीक है अगला है 900 का 40% यहां पर 900 का मतलब हो गया गुणा और 40 बटा में 100 तो यह दो जिरो से दो जिरो कड़ गया ठीक है यहां पर आसान हो गया अगर ऐसा कोशन दे जिसमें 20 रहे ठीक है शुरुआत में लाश्क में 20 रह जो बाकी बचे का उसको लोग गुणा करके लिए यहां पर नचोग के 36 हो गया 360 राइट एंसर अगला देखते हैं 540 का 70 प्रतिसाथ ठीक है यहां पर हम लोग लिखेंगे 540 का मतलब हो गया गुणा और 70 बटा में अब का 100 ठीक है यहां पर हम लोग इसको परतिसत को काट स सकते हैं वहां पर भी यह फंडा लग जाएगा एक जिरो से एक जिरो एक जिरो से एक जिरो यह इसका वह एंसर हो गया चौवण और वोड़े साथ सचुक्य है अठाइस दो आशी साथ परच बैटिस दो 37 इस दा राइट एंसर लोग तो बीडियो को लाइक करें और चैनल क सबस्क्राइब जिरों करें